नमस्कार दोस्तों जीके अर्जुन सार यूप्टुब चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है मिशन टीजीटी परिछा 2021 इतिहास और चेप्टर का नामे मुगल कालिन साहित्य की रचनाएं सिकेंड यानि इससे पहले एक वीडियो बन चुका है और यह प्रेट्टी सेट एक क्यासी है तो चले वीडियो प्रारंब करते हैं वीडियो प्रारंब करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेश्ट अबई तक आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लेज इस चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटे को क्लिक करना न भूलें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करू उसका नोटिफिकेशन आपके मुवाइल पर सबसे पहले पहुंचे तो चलिए वीडियो प्रारंब क करते हैं हाँ अगर आप लोग के इससे पिछले असी प्रेटी सेट देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ जिसका नाम है यूपी टीजी टी इतिहास के नाम सर और चैनल पर भी आप लोग उसको देख सकते हैं और उसकी वाद अगर आप लोग के लिए मै उपलब्द कराया हूँ डिस्किप्शन में उसका लिंक तो उस लिंक के माधम से भी इसका वीडियो देख सकते हैं तो चले वीडियो प्रारंब करते हैं कोशन नमर वन है निम्न में से कौन सा युगम सही है ये पुछा जा रहा है इसमें कौशन कौन सा युगम सही है मारक सहिं पछा है कौन सा युग्म सही है तो फादर एंथेनी मानसरेट यह युग्म सही है तो फादर एंथेनी मानसरेट एक पुर्तगाली पादरी था और उसी के नित्रत में अकबर के दरबार में युझी मंडल पहुंचा था और यह अकबर के दरबार में पंदरस वसी से बैसी तक यह निए दो वर्सों तक रहा था यह कोश्चन नमबर दो है हिमाउ नामा किस ने लिखा था हिमाउ नामा किस ने लिखा था तो हिमायू नामा की रचना है हिमायू की बहन का नाम है गुलबदन बेगम ने फार्शी भासा में अकबर के सासनकाल में इसकी रचना के थी हिमायू नामा की कोश्चन नमबर तीन है आईने अकबरी का लेखक कौन है आईने अकबरी तो आईने अकबरी का लेखक कौन है तो इसमें दिया है अलवरोनी अवुल फजल बदायनी भरनी तो इसका करेक्टेंस हो जाएगा भी अवुल फजल तो आईने अकबरी का लेखक कौन है अवुल तो वाक्याते बाबरी क्या है तो वाक्याते बाबरी जो है बाबर नामा नाम से चर्चित बाबर की आत्म कथा है बाबर नामा नाम से चर्चित जो है बाबर की आत्म कथा है वाक्याते बाबरी कुछस्टन नमबर पांच है तुजु के बाबरी एवं मस्नवी साहितिक किरतियां है ये साहितिक किरतियां किसकी है बाबर की है की हमाईू की है की फिर्दोसी की है की गुलबदन बेगम की है तो इसमें correct answer हो जाएगा तुझू के बाबरी और मनस्वी सायतिक कृतियां किसकी है ये बाबर की है इंसर इसमें ये होगा बाबर की है तुझू के तो बाबरी तो बाबर ये जो है स्वेम अपनी मात्रिभासा में लिका था तुर्की में और ये उसकी आत्म कथा है तुझू के बाबरी इसको जो है बाबर नामा के नाम से भी जाना जाता है तुझू के बाबरी या इसी को वाक्याते बाबरी के नाम से भी जाना जाता है तीनु एक ही है इसके अधरिक्त जो है बाबर ने जो है मस्नवी भी लिखी थी कोश्चन नमबर छे है मुन्तखब उत्तवारीक पुस्तक के लेखा का नाम है तो इसके पुस्तक के लेखा का क्या नाम है तो इसमें इंसर हो जाएगा बी अब्दुल कादिर बदायुनी अब्दुल कादिर बदायुनी कोश्चन नमबर साथ है निमलिखित में से कौन सा ग्रंथ दारा सिको की रचना नहीं है यह पूछ रहा है कौन सा इसमें से ग्रंत है जो दारा सिको ने नहीं रचा है यह रचना नहीं की है इसमें देखे सिर्य अकबर ये तो दारा के है मजमा अलबारी ने भी दारा के समंदर संगम ये भी दारा दोरा लिखा गए हाँ दारा बनामा ये जो है दारा सिको की नहीं ह इसमें एंसर हो जाएगा आपका D नहीं पुछा है एंसर D होगा इसमें Question No.8 है कली लाह दिमना निम्लिकित में से किस गरंथ का अरभी रुपांतरण है अरभी रुपांतरण है तो यह अरभी रुपांतरण किस का पंचतंतर का कली लाह दिमना ये पांचित नंत्र का अर्वी रुपा रुपांतरण है और इसका जह है ये पांचित नंत्र का है विशूर्ण सर्माई इसके रैक्टर है पांचित नंत्र के कोस्टन नंबर नौ है निमलिखित में से कोन एक संस्क्रिट के विद्वानों की सहता से दाराशी को द्वारा तैयार कियेगे उपनी सतों का फार्सी अन्बात की प्रस्तुती है ये फार्सी अन्बात का प्रस्तुती है तो ये है सिर ए अकबर ए एंसर होगा इसमें लेकिन एंसर इसमें ए सही होगा सिर ए अकबर कोश्चन नमबर दस है मद्यकालिन भारत का इतिहास लिखा गया तो मद्यकालिन भारत का इतिहास किस में लिखा गया है तूर्की में लिखा गया है कि फार्सी में कि उर्दु में कि पस्तो में इसमें करेक्ट एंसर हो जाएगा मद्यकालिन भारत का इतियास लिखा है कि इसमें जादातर फार्सी में लिखा गया है एंसर हो जाएगा इसमें B किस में लिखा गया है फार्सी में कोशन नमबर 11 है सुप्रसिद्ध किर्थी तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी तबकात ए अकबरी इसकी रचना किसके द्वारा की गई थी इसमें करेक्ट इंस रजाएगा ए ख्वाजा निज्जामुदीन अहमद द्वारा ख्वाजा निज्जामुदीन अहमद ने तबकात ए अपकरी की रचना की थी इसको देखे तबकात ए अकबरी को जो है तारीखे निज्जामी के नाम से भी जना जाता है इसका एक और नाम है इसका नाम है तारीखे निज्जामी कहीं के इस पुस्त को भी नाम दे देगा कि तारीखी निजामी के रचना किसने की थी तो इसका भी इंसर रोजाएगा निजामुदीन आहमद ने कोशन नमर 12 है सुप्रसिद्ध किरिती तपकात अकबरी की रचना किसने की थी कोशन नमर 13 है कौन मुरक्का ए देहली का लेखक है तो वह है गुलाम हुसैन तबात बाई कोशन नमर 14 है भीम सेन की नुस्खा ए दिलखुसा जानकारी का सुरोत है तो भीम सेन की जो नुस्खा ए दिलखुसा ग्रंथ है ये किसकी जानकारी देता है ये पुछा जारा है इसमे तो ये जानकारी देता है इसमें किसकी कुस्चन नमबर 15 है आलमगीर नामा का लेखा कौन था तो इसका राइटर था मिर्जा मुहम्मद काजीम कुस्चन नमबर 16 है मुगलकाल में प्रचलित भासाओं में एक रेखता थी इस भासा का लोकपिरिय नाम क्या था इसका लोकपिरिय नाम था उर्दू एंसर हो जाएगा ए उर्दू कुस्चन नमबर 17 है आरंगजेब ने अपनी बिजयों को लिपीबद करने के लिए किस हिंदू इतिहासकार को खोजा था तो उसे हिंदू इतिहासकार का नाम था जिसको खोजा था वो था इस्वर्दास नागर इंसर हो जाएगा इसमें बी इस्वर्दास नागर कुस्चन नमबर 18 है मुगल काल में नीमन में से कौन सा स्थान हिंदू सिच्छा का एक परमुख किंद्र है इसका नाम है नदिया मुगल काल में नदिया हिंदू सिच्छा का एक परमुख किंद्र माना जाता था कोश्चन नमबर 19 है औरंग जेब के राजिकाल में नुस्क ए दिल खुषा नामक गरंथ किसने लिखा ये लिखा गया था किसके द्वारा भीम सिंद्वारा इंसर जाएगा ये भीम सिंद्वारा कोश्चन नमबर 20 है निमलेखित में से किसने उपनी सदों को फार्शी में अनूदित कराने की पहल की थी ये पहल की थी दारा ने ये दारा सिको ने कोश्चन नमबर 21 है मज उरूल बहरेन पुस्तक के लेखक का नाम है इसके पुस्तक का लेखक क्या दाम है तो इसका है दारा सिको मज मज उरूल बहरेन इसका आर्थ होता है दो महा सागरों का मिलन या दो समुंद्रों का मिलन कोशन नमर 22 है दारा सिको के प्रसरे में किस संस्क्रित कृति का फार्सी अनबाद नहीं हुआ था इसमें नहीं पुछा है ये भागवत पुराण का ये नहीं हुआ था इसके अलवा उपनी सदों भागवत गित्ता वो योग वसिष्ट इसका हुआ था कोशन नमर 23 है राजकुमार दारा सिको ने किसका फार्सी में अनबाद कराया था ये फार्सी में अनबाद कराया था किसका उपनी सदों का इसमर जाएगा भी किसका उपनी सदों का कोश्चन नमर 24 है किस भासा के सासनकाल में उपनिशदों का फार्सी भासा में अनुवादित किया गया था किसका सासनकाल था तो उसमें सासनकाल था साह जहां का कोश्चन नमर 25 है और अंतिव कोश्चन है औरंग ज्येव के राजकालकास महत्पुण ग्रन्त फुतुहात आलमगीरी किसकी द्वारा रची गया थी ये किसकी द्वारा लिखा गया था, फुतुहात आलमगीरी आपसंदिया भीमसेनि स्वर्दास नियामत अली खान अली महमध खान तो इसमें correct answer हो जाएगा इस्वर्दास ने इस्वर्दास ने फुत्वात यालमगिरी की रचना की थी तो ये थे question आज के लिए तो उम्मिद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आयते इसको like करें अपने दोस्तों के आधिक सदिक share करें धन्यवाद दोस् हैं अगले वीडियो में